डियर स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको class 8th Ncert maths exercise 2.5 complete करवाऊंगा। जो हमने चैप्टर शुरू किया हुआ है हमारा linear equation in one variable, तो सेम उसी पे बेस्ड है ये। वन वेरिएबल वाली लीनियर इक्वेशंस को सॉल्व करना हमें। तो थोड़ा सा डिफरेंस है इसमें, जैसे first question x by two minus one by five is equal to x by three plus one by four. तो हमें ये फर्स्ट स्टेप क्या करना है, जो हमारी एक्स वाली स्टेटमेंट है उनको एक तरफ कर लेना है, लेफ्ट हैंड साइड में या राइट हैंड साइड। तो हम यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड में करेंगे और विदाउट एक्स जो है उनको राइट हैंड साइड में करेंगे। तो ये आ जाएगा एक्स बाई टू, ठीक है। अब यहाँ पे आप देखें इस तरफ ये विदाउट एक्स, ये एक्स वाली स्टेटमेंट राइट हैंड साइड में है, तो इसके आगे कुछ नहीं है तो प्लस। इस स्टेटमेंट को इधर लेके आएंगे लेफ्ट में, तो शिफ्ट करते हैं तो प्लस वाली स्टेटमेंट माइनस की हो जाती है, माइनस वाली प्लस की, मल्टीप्लाई वाली डिवाइड में और डिवाइड वाली मल्टीप्लाई में। तो ये माइनस में आएगा x by three is equal to, अब ये तो जा चुका लेफ्ट में, तो राइट में क्या बचा वन बाई फोर। अब ऐसी स्टेटमेंट कौन सी जो अब तक हमने नहीं लिखी है, वो है माइनस वन बाई फाइव। अब माइनस वाली स्टेटमेंट को शिफ्ट करेंगे तो प्लस में वन बाई फाइव। अब हमें दोनों तरफ लेना है एलसीएम, लेफ्ट हैंड साइड में लेते हैं तो ये आ जाएगा सिक्स, टू थ्री जा सिक्स। अब टू की टेबल में सिक्स आता है थ्री पे, तो थ्री के एक्स से मल्टीप्लाई थ्री एक्स माइनस थ्री की टेबल में सिक्स आता है टू पे, टू की एक्स से two x is equal to, अब यहां पे क्या आएगा फाइव फोर जा ट्वेंटी, ठीक है, तो ट्वेंटी आ गया इनका एलसीएम। फोर की टेबल में ट्वेंटी आता है फाइव पे, फाइव वन जा फाइव प्लस फाइव की टेबल में ट्वेंटी आता है फोर पे, तो फोर वन जा फोर। अब यहां पे माइनस करो इसको, three x minus two x, ये कितना आ जाएगा x by six is equal to five plus four nine by twenty. अब यहां देखने की बात है कि x के डिवाइड में सिक्स है, तो डिवाइड वाले सिक्स को राइट हैंड साइड में आप शिफ्ट करेंगे तो वो जाएगा मल्टीप्लाई में, तो x is equal to आ जाएगा nine by twenty multiply by six. Two की टेबल में कैंसिल करते हैं, टू थ्री जा सिक्स, टू टेन जा ट्वेंटी, तो नाइन थ्री जा twenty seven, x is equal to twenty seven by ten, और इसको आप टू पॉइंट सेवन भी लिख सकते हैं, इतना भी आप लिख सकते हैं तो भी सही है। सेकेंड में आप देखें सारे वेरिएबल वाली स्टेटमेंट एक ही तरफ है लेफ्ट हैंड साइड में, तो हम लेते हैं इनका एलसीएम। एलसीएम आ जाएगा ट्वेल्व, टू की टेबल में ट्वेल्व आता है सिक्स पे, तो सिक्स की एन से करेंगे सिक्स एन माइनस फोर की टेबल में ट्वेल्व कितने पे आता है थ्री पे, फोर थ्री जा ट्वेल्व, तो थ्री थ्री जा हो जाएगा नाइन एन प्लस सिक्स की टेबल में ट्वेल्व कितने पे आता है टू पे, तो टू फाइव जा ten n is equal to twenty one. अब आप देखें जो ट्वेल्व है डिवाइड में इस तरफ जाएगा मल्टीप्लाई में, ठीक है, और ऊपर है एन वाली स्टेटमेंट, उनको सॉल्व करते हैं। देखो सिक्स है प्लस का और टेन भी प्लस का, तो six plus ten sixteen n, sixteen में से नाइन को माइनस कर देना है, तो यहां लिखते हैं सिक्सटीन एन प्लस के हैं माइनस का है नाइन एन और डिवाइड वाला ट्वेल्व जो है उसको हम शिफ्ट करेंगे दूसरी तरफ तो वो जाएगा मल्टीप्लाई में। अब माइनस कर दो कितना आ जाएगा seven n is equal to twenty one multiply twelve. इसको अभी ऐसे ही रहने दो क्योंकि सेवन इधर डिवाइड में जाएगा तो ज्यादा आसान रहेगा। तो एन इज इक्वल टू आ जाएगा twenty one multiply twelve divide by seven. तो कैंसिल करो, सेवन वन जा सेवन, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, तो एन की वैल्यू आ जाएगी ट्वेल्व थ्री जा थर्टी सिक्स। ठीक है, ये था आपका सेकंड क्वेश्चन। सेम वे में नेक्स्ट है, नेक्स्ट है हमारे पास थर्ड क्वेश्चन। इसमें देखो आप x plus seven minus eight x by three is equal to seventeen by six minus five x by two. तो यहां पे आपको क्या करना है, लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड दोनों तरफ ही x वाली स्टेटमेंट है तो उनको हम लेफ्ट हैंड साइड में कर लेंगे x वाले नंबर्स को, और विदाउट x को राइट हैंड साइड में कर देंगे। तो पहले हम देखते हैं लेफ्ट हैंड साइड में x है तो इसको एज it is रखेंगे, फिर minus eight x by three, ठीक है, इसको हमने नहीं लिखा, इसको अंडरलाइन कर लेते हैं हल्का सा क्योंकि ये विदाउट एक्स स्टेटमेंट है, इसमें एक्स नहीं है। अब राइट हैंड साइड में देखते हैं कि एक्स वाली स्टेटमेंट कौन सी है, तो वो है फाइव एक्स बाई टू। तो इसमें अगर हम देखें फाइव एक्स बाई टू इधर है माइनस का, इसको हम लेफ्ट हैंड साइड में लेके आएंगे तो ये हो जाएगा plus five x by two is equal to, अब यहां से ये जा चुका है, ठीक है, तो क्या बचे यहां पे सेवनटीन बाई सिक्स। अब हम देखते हैं ध्यान से, एक स्टेटमेंट ऐसी है जिसको अब तक हमने नहीं लिखा है, वो है प्लस सेवन। प्लस सेवन को हम राइट हैंड साइड में लेके आते हैं तो ये हो जाएगा माइनस सेवन, और नीचे इसके कुछ नहीं है डिनोमिनेटर, तो डिवाइड बाय वन लगा देना है आपने। अब आपको क्या करना है, इसके नीचे भी कुछ नहीं है तो वन वन थ्री टू, इनका एलसीएम लेते हैं तो ये आएगा सिक्स, ठीक है। अब वन की टेबल में सिक्स आएगा सिक्स पे, तो सिक्स की मल्टीप्लाई एक्स के साथ करेंगे तो six x minus minus minus, three की टेबल में सिक्स कितने पे आता है टू पे, थ्री टू जा सिक्स, तो टू एट जा सिक्सटीन एक्स प्लस टू थ्री जा सिक्स होता है तो थ्री फाइव जा fifteen x is equal to, अब यहां पे सिक्स है तो इनका एलसीएम भी हो जाएगा सिक्स। अब आप देखें यहां पे क्या आएगा, सिक्स की टेबल में सिक्स आता है वन पे, तो वन की सेवनटीन से सेवनटीन माइनस वन की टेबल में सिक्स आता है सिक्स पे, तो सिक्स सेवन जा फोर्टी टू। अब आप क्या करेंगे, six x minus sixteen x plus fifteen x, तो यहां पर जो प्लस वाली स्टेटमेंट है वो है fifteen x plus six x, ठीक है, तो ये हो जाएगा twenty one x minus sixteen x divide by six is equal to, इनको सॉल्व करते हैं, माइनस का आंसर आएगा क्योंकि माइनस वाले फोर्टी टू हैं, ज्यादा है, तो twelve minus seven five, three minus one two, twenty five by six. अब आप देखें इसको अगर हम सॉल्व करते हैं तो क्या आएगा, twenty one x minus sixteen x, तो ये आ जाएगा five x by six is equal to minus twenty five by six. अब आप x के साथ अगर देखेंगे तो x के साथ फाइव ऊपर है, सिक्स नीचे है, तो नीचे वाली स्टेटमेंट जो डिवाइड में है वो मल्टीप्लाई में जाएगी और मल्टीप्लाई वाली डिवाइड में, तो ये स्टेटमेंट में x का आंसर जो वैल्यू आएगी वो आएगी Minus twenty five by six multiply जो नीचे था x के नीचे था सिक्स, तो ये ऊपर लिखेंगे हम डिवाइड के, और जो ऊपर फाइव था उसको नीचे। सिक्स से सिक्स कैंसिल, फाइव वन जा फाइव, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, तो x की वैल्यू हमारी आ गई माइनस फाइव। इस तरह से आपको इसको सॉल्व करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन को करके देखते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन में एक चीज ध्यान देने की है, वो क्या कि ऊपर जो स्टेटमेंट है x minus five उस पूरे के नीचे थ्री है, तो कहने का मतलब ये पूरी के पूरी एक सिंगल स्टेटमेंट है। नेक्स्ट वाले में x minus three और पूरे के डिवाइड में फाइव है। अगर यहां पे इस तरह से होता x by three minus five, तो ये अलग अलग दो स्टेटमेंट इसको माननी थी हमने, लेकिन यहां पे क्या है, जो डिवीजन है वो पूरे के नीचे है x minus five, तो x minus five को पूरे को एक सिंगल नंबर मान के डिवाइड बाय थ्री किया गया है। तो ये स्टेटमेंट एक है, एक इधर है, left hand side right hand side दोनों में सिंगल सिंगल स्टेटमेंट हो तो हम क्रॉस मल्टीप्लाई इनकी करवा सकते हैं। ठीक है, क्या करवा सकते हैं, क्रॉस मल्टीप्लाई। तो फर्स्ट हम इसके इसके साथ मल्टीप्लाई करते हैं x minus five की फाइव के साथ, तो ये आ जाएगा five multiply x minus five is equal to इसकी मल्टीप्लाई थ्री के साथ। ठीक है, ऊपर नीचे ऊपर नीचे, तो थ्री की मल्टीप्लाई करेंगे three multiply x minus three, तो ये कितना आ जाएगा, फाइव की एक्स से करेंगे तो फाइव एक्स माइनस फाइव की फाइव से twenty five is equal to three की एक्स से करेंगे तो three x minus three three जा नाइन। ठीक है, इतना करने के बाद सिंपल इक्वेशन हमारी बन गई है। अब x वाली स्टेटमेंट को राइट हैंड साइड से लेफ्ट हैंड साइड में और लेफ्ट हैंड साइड से <coughs> विदाउट x को दूसरी तरफ लेके जाएंगे, तो फाइव एक्स, अब थ्री एक्स के साथ आगे जो साइन है वो कुछ नहीं है तो क्या है, प्लस, तो प्लस वाला इधर आएगा तो माइनस, तो यहां पे आ जाएगा minus three x is equal to, यहां से थ्री एक्स जा चुका है लेफ्ट हैंड साइड में, तो क्या बचा यहां पे माइनस नाइन। ठीक है, अब ऐसा कौन सा नंबर है जिसको अब तक नहीं लिखा है, वो है twenty five. Twenty five left hand side में था माइनस में, इसको हम शिफ्ट करेंगे राइट हैंड साइड में तो ये जाएगा प्लस में, प्लस ट्वेंटी फाइव। अब फाइव में से थ्री को माइनस कर दीजिए, two x is equal to twenty five में से इसको माइनस करेंगे तो सिक्सटीन, तो x की वैल्यू कितनी आ जाएगी सिक्सटीन बाई टू, कैंसिल करेंगे तो एट, तो x is equal to eight. ठीक है, तो सिंपल है, अगर हम ध्यान से समझ के इन सम्स को करेंगे तो कोई ज्यादा मुश्किल नहीं है। नेक्स्ट करते हैं फिफ्थ। आप देखें क्या करना है हमें, three t minus two by four. अब ये पूरी एक सिंगल स्टेटमेंट है क्योंकि दोनों के डिवाइड में फोर है। ठीक है, माइनस ये पूरी स्टेटमेंट भी एक स्टेटमेंट है क्योंकि इन दोनों के डिवाइड में थ्री है, अलग अलग नहीं है। इसमें आपको डिफरेंस ध्यान रखना है, जैसे यहाँ पे ये दोनों अलग स्टेटमेंट है क्योंकि थ्री जो है वो सिर्फ टू के डिवाइड में है, टी के डिवाइड में नहीं है, इस बात को ध्यान देना है आपने। अब यहां पे टी है, ठीक है, डिवाइड बाय टी, नीचे कुछ नहीं था तो वन हम लिख सकते हैं। ठीक है, अब हम टी वाली स्टेटमेंट को एक तरफ करेंगे तो इधर माइनस में है ये, इसको हम इस तरफ लेके आते हैं प्लस में। ठीक है, तो ये हो जाएगा Three t minus two divide by four minus two t plus three divide by three, minus का टी लेफ्ट हैंड साइड में आएगा plus t is equal to two by three divide by one लिख देंगे, ठीक है। अब हम इन सब का एलसीएम लेते हैं तो वन, थ्री और फोर का एलसीएम आएगा ट्वेल्व। अब यहां एलसीएम लेने के बाद यहां जो आप काम करेंगे उस पर थोड़ा ध्यान से आपने समझना है। फोर थ्री जा ट्वेल्व होता है, थ्री पे आता है, थ्री की मल्टीप्लाई ऊपर वाले दोनों के साथ करनी है, ये आपको ध्यान रखना है, क्योंकि फोर जो था वो इन दोनों के डिवाइड में था, ये आपको ध्यान देना है। फोर थ्री जा <coughs> ट्वेल्व, तो थ्री की मल्टीप्लाई करेंगे थ्री थ्री जा नाइनटी माइनस थ्री टू जा सिक्स, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। और यहां पे माइनस आ रहा है और माइनस के साथ ये दो स्टेटमेंट है, तो इसलिए यहां पे ब्रैकेट का यूज करना कंपलसरी है। ध्यान से दो बातें मैंने बताई, एक तो ये जो डिवाइड में स्टेटमेंट थी वो आपकी दोनों के डिवाइड में थी, इसलिए फोर थ्री जा ट्वेल्व, थ्री पे आता है तो थ्री की मल्टीप्लाई इन दोनों के साथ आपने करनी है, एक के साथ नहीं करनी है। उसके बाद यहां माइनस आ रहा है, उसके बाद दो स्टेटमेंट है, माइनस के बाद अगर दो स्टेटमेंट हो तो ब्रैकेट लगाना कंपलसरी है, ये भी आपको ध्यान रखना है। तो थ्री की टेबल में ट्वेल्व कितने पे आता है, फोर पे, तो फोर की मल्टीप्लाई दोनों के साथ करेंगे, फोर टू जा एटी प्लस फोर थ्री जा ट्वेल्व, ठीक है। उसके बाद प्लस वन की टेबल में ट्वेल्व, ट्वेल्व पे ही आएगा, तो ट्वेल्व की मल्टीप्लाई टी से करेंगे तो twelve t is equal to two by three, ठीक है। इसके बाद हमें क्या काम करना है, पहले तो हमें ब्रैकेट को हटाना है, ठीक है। तो यहां लिखेंगे nine t minus six, minus जब बाहर हो ब्रैकेट खोलते हैं तो अंदर वाला sign change, minus eight t minus twelve plus twelve t, ये ब्रैकेट से अलग था तो ये एज it is आ जाएगा। अब एक और चीज हम नोट करते हैं, इस तरफ था टू बाई थ्री, इस पूरी स्टेटमेंट के नीचे था ट्वेल्व, ट्वेल्व है डिवाइड में, इसको हम राइट हैंड साइड में लेके जाएंगे तो कहां जाएगा, मल्टीप्लाई में, तो इस ट्वेल्व को हमने इस तरफ शिफ्ट कर दिया मल्टीप्लाई में। अब यहां पे ये कैंसिल भी हो रहा है, थ्री वन जा थ्री, थ्री फोर जा ट्वेल्व, इसको नहीं कैंसिल कर देना। बहुत से बच्चों को जब मैं कॉपी चेक करता हूं तो वो क्या कर देते हैं, टू से इस फोर को भी कैंसिल कर देते हैं, ये गलत है, ठीक है। हमेशा ऊपर वाले नंबर नीचे वाले से कैंसिल हो सकते हैं, आपस में ये कैंसिल नहीं होंगे, ये आपको ध्यान रखना है। अब यहां पे देखें आप टी वाली स्टेटमेंट कौन सी है, नाइनटी, एट्टी और ट्वेल्व टी। नाइनटी प्लस का है, नाइन माइनस एट करेंगे कितना आ जाएगा, one t, one plus twelve करेंगे तो थर्टीन टी, ठीक है। तो टी वाली स्टेटमेंट कितनी होगी, थर्टीन टी। दोबारा समझते हैं, नाइन प्लस का था, नाइन माइनस एट किया वन टी, वन बच गया तो वन में ट्वेल्व प्लस कर दिया थर्टीन टी। अब विदाउट एक्स कौन कौन से हैं, माइनस सिक्स और माइनस ट्वेल्व, दोनों माइनस के हैं तो इनको आपने इकट्ठा कर देना है, तो माइनस के टोटल कितने हो जाएंगे, eighteen is equal to four two जा एट। अब माइनस एटीन इस तरफ है, इसको दूसरी तरफ आप शिफ्ट करेंगे तो प्लस एटीन हो जाएगा, thirteen t is equal to eight इधर पहले से है, माइनस एटीन प्लस एटीन हो जाएगा और thirteen t is equal to twenty six. अब थर्टीन इधर मल्टीप्लाई में है टी के साथ, तो थर्टीन को डिवाइड में लेके जाएंगे तो ये आ जाएगा t is equal to twenty six divide by thirteen, cancel करेंगे तो टू पे, तो टी, टी की वैल्यू आ गई आपकी टू।
ठीक है, तो अगर हम ध्यान से स्टेप वाइज चलेंगे तो कुछ भी मिस्टेक हमारी नहीं होगी। इस क्वेश्चन को थोड़ा सा ध्यान से आपने यहाँ पे नोट रखना था, दो स्टेटमेंट थी इसलिए दोनों से मल्टीप्लाई, माइनस आए और दो स्टेटमेंट हो तो ब्रैकेट लगा के, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट में आप देखें m है, नीचे डिनोमिनेटर कुछ नहीं है तो वन। अब ये स्टेटमेंट अलग है, माइनस आ गया, ये स्टेटमेंट अलग है, यहाँ पे वन है, नीचे कुछ नहीं है तो डिवाइड बाय वन लगाएंगे, फिर सेम इसी तरह से ये। अब दोनों तरफ m वाली स्टेटमेंट है, या तो हम क्या करें इसको इधर ही ले आए, एक ही तरफ सॉल्व करेंगे इकट्ठा, ठीक है। तो हम उसको इस तरफ लेके आते हैं, m divide by one minus m minus one divide by two, ठीक है। इसको थोड़ा ध्यान से करना है। अब ये m minus two by three ये वाली जो स्टेटमेंट है इसके आगे क्या लगा हुआ है, माइनस, इस पूरी स्टेटमेंट को इधर लेके आएंगे तो ये हो जाएगी plus m minus two divide by three. अब इसका साइन नहीं चेंज कर देना अंदर वाला, ये पूरी की पूरी आपने एक ही स्टेटमेंट लिखनी है, सिंगल स्टेटमेंट है, इसके आगे माइनस था, इसको इधर ले आए लेफ्ट हैंड साइड में तो ये प्लस में हो गया। तो दूसरी तरफ क्या बचा, राइट हैंड साइड में सिर्फ वन बाय वन, ठीक है। बाय वन हम क्यों ले रहे हैं, क्योंकि बाकी सारी डिवाइड वाली स्टेटमेंट थी इसलिए हमने डिनोमिनेटर वन लगा दिया, जिनका डिनोमिनेटर कुछ नहीं होता वो होता है वन। अब आप देखें यहां पे क्या होगा, m वाली सारी स्टेटमेंट है, एलसीएम आएगा वन टू और थ्री का six is equal to one by one, ये सेम रहेगा। वन की टेबल में सिक्स आएगा सिक्स पे, तो सिक्स की एम से करेंगे सिक्स एम, यहां पे लाइन लगा देते हैं सिक्स एम, फिर माइनस है और दो स्टेटमेंट है आगे, तो क्या लगाना है ब्रैकेट, ठीक है। अब टू की टेबल में सिक्स कितने पे आता है, टू की टेबल में सिक्स कितने पे आता है, थ्री पे, तो थ्री पे आता है तो थ्री की पहले एम से करो थ्री एम, फिर माइनस थ्री की मल्टीप्लाई वन से करो थ्री, प्लस है तो यहां ब्रैकेट लगाने की जरूरत नहीं है। थ्री टू जा सिक्स होता है, थ्री टू जा सिक्स, तो टू की मल्टीप्लाई दोनों के साथ करनी है, टू की एम से करेंगे टू एम, फिर माइनस टू की टू से करेंगे फोर। अब आप देखें यहां पे जो ब्रैकेट है, ब्रैकेट को हटाते हैं, सिक्स एम माइनस है तो अंदर वाले sign change, minus three m plus three, फिर plus two m minus four. अब इस तरफ कौन है, वन, ठीक है, डिवाइड बाय वन लिखो या ना लिखो एक बात है। सिक्स इधर डिवाइड में है लेफ्ट हैंड साइड में, इसको हम उधर शिफ्ट करेंगे तो ये जाएगा मल्टीप्लाई में, तो यहां पे आ जाएगा वन मल्टीप्लाई सिक्स, ठीक है। वन मल्टीप्लाई सिक्स आने के बाद इधर एम वाली स्टेटमेंट देखो कौन कौन सी है, six m minus three m, तो छह में से तीन गया, थ्री एम बचेगा, थ्री एम यहां से थ्री एम आ गया, फिर plus two m, three plus two five m, तो मतलब एम वाली स्टेटमेंट को हमने सॉल्व किया तो ये आ गया फाइव एम। विदाउट एम कौन कौन सी, plus three minus four, plus three और माइनस फोर को सॉल्व करेंगे माइनस वन आएगा, ठीक है, is equal to six one जा सिक्स। इसके बाद फाइव एम के साथ माइनस का वन है, माइनस वन को राइट हैंड साइड में शिफ्ट करेंगे तो ये हो जाएगा plus one, five m is equal to six plus one, तो ये आ जाएगा five m is equal to seven, तो एम की वैल्यू कितनी आ जाएगी, फाइव इधर डिवाइड में जाएगा सेवन बाई फाइव, ठीक है। तो ये था आपका सिक्स्थ क्वेश्चन। नेक्स्ट करते हैं, सेवेंथ, इसमें आप देखें three into t minus three is equal to five into two t plus one. अब बाहर जो नंबर होता है उसकी ब्रैकेट के अंदर दोनों से हमें मल्टीप्लाई करनी है, ये हमें ध्यान रखना है। तो आप देखें थ्री की टी से मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री टी, माइनस है तो माइनस, थ्री की थ्री से करेंगे तो नाइन is equal to five की टू से मल्टीप्लाई होगी तो फाइव टू जा टेन और टी। टी को थोड़ा डिफरेंट ही बनाना है, बहुत से बच्चे इसको ऐसे लिख देते हैं तो प्लस और टी में डिफरेंस नहीं पता चल पाता है, तो आपने इसको थोड़ा सा डिफरेंटली बनाना है प्लस से। फिर प्लस है फाइव वन जा फाइव। अब आप देखें टी वाली स्टेटमेंट दोनों तरफ, लेफ्ट में भी और राइट में भी, तो दोनों को हम लेफ्ट हैंड साइड में लेके आएंगे तो ये आ जाएगा थ्री टी, पहले से इधर है, टेन टी के आगे कुछ नहीं है तो प्लस, प्लस का टेन टी लेफ्ट में शिफ्ट करेंगे तो minus ten t is equal to, अब ये तो यहां से जा चुका तो क्या बचा प्लस फाइव, प्लस को लिखने की जरूरत नहीं है। अब ऐसा नंबर कौन सा है जो अब तक हमने नहीं लिखा है, वो है माइनस नाइन। माइनस नाइन को हम शिफ्ट करेंगे राइट हैंड साइड में तो ये जाएगा प्लस नाइन, तो इसको सॉल्व करेंगे minus ten t plus three t, तो माइनस का टेन प्लस का थ्री क्या बचेगा minus seven t is equal to fourteen. अब यहां पे आपको क्या ध्यान देना है कि माइनस का सेवन है प्लस का फोर्टीन है, तो आपने क्या ध्यान देना है दोनों तरफ माइनस से मल्टीप्लाई कर दो। मल्टीप्लाई करने का मतलब क्या है कि दोनों तरफ मल्टीप्लाई करेंगे माइनस से तो ये माइनस इधर शिफ्ट हो जाएगा, कहने का मतलब सिर्फ इतना है कि इस माइनस को हमने इधर लिख देना है। अब ये बहुत से बच्चे कहेंगे कि माइनस वाला प्लस में क्यों नहीं गया, तो वो आपने याद रखना है जब माइनस से हम मल्टीप्लाई करते हैं दोनों तरफ, अब दोनों तरफ माइनस माइनस हमने मल्टीप्लाई कर दिया तो ये माइनस माइनस हो जाता है प्लस सेवेंटी और ये हो जाएगा माइनस फोर्टीन, ठीक है, इस तरह से आया। अब सेवन इधर मल्टीप्लाई में इधर जाएगा तो डिवाइड में, तो t is equal to क्या आ जाएगा minus fourteen divide by seven, cancel करेंगे तो सेवन टू जा fourteen, t is equal to minus two, ठीक है। नेक्स्ट वाला करते हैं, सभी ब्रैकेट्स के बाहर कोई ना कोई कोफिशिएंट है तो इसको नंबर को हम मल्टीप्लाई करेंगे अंदर, ठीक है, फिर सॉल्व करते हैं। 15 की y से करेंगे मल्टीप्लाई तो 15y, फिर माइनस फिफ्टीन की फोर से सिक्सटीन। अब यहां पे माइनस का टू है, ध्यान रखना है जब बाहर माइनस वाला हो अंदर वाले साइन चेंज करके लिखने हैं, ये आपको ध्यान देना है। टू की मल्टीप्लाई y से तो टू वाई आएगा, माइनस है तो माइनस टू वाई, अब अंदर माइनस है तो ये हो जाएगा माइनस माइनस प्लस, टू की नाइन से करेंगे तो एटीन प्लस फाइव की मल्टीप्लाई y से five y plus five six जा थर्टी is equal to zero. अब y वाली स्टेटमेंट कौन कौन सी है उसको हम नोट करते हैं, fifteen y minus two y plus five y, fifteen में से टू माइनस करेंगे थर्टीन, थर्टीन में फाइव प्लस करेंगे एटीन, तो y वाली स्टेटमेंट हो गई हमारी एटीन वाई। विदाउट y कौन कौन सी है, माइनस सिक्सटी प्लस एटीन और प्लस थर्टी। अब माइनस का सिक्सटी है, प्लस वाले ये दोनों हैं, तो यहाँ लिखते हैं एक बार माइनस सिक्सटी प्लस वाले टोटल कितने हो गए, अठारह और तीस, अड़तालीस is equal to zero. अब माइनस का सिक्सटी, एक माइनस का हो एक प्लस का हो, तो माइनस किया जाता है नंबर्स को और आगे वही साइन लगाया जाता है जो ज्यादा हो। ज्यादा है माइनस वाले सिक्सटी ज्यादा है, इसलिए माइनस minus twelve is equal to zero, ठीक है।
माइनस करने पर क्या आएगा, sixteen से forty
अब आपको क्या करना है, एटीन वाई माइनस ट्वेल्व है, माइनस ट्वेल्व को शिफ्ट करेंगे दूसरी तरफ तो ये जाएगा eighteen y is equal to plus twelve, plus को लिखने की अब जरूरत नहीं है। एटीन इधर मल्टीप्लाई में शिफ्ट करेंगे राइट में तो डिवाइड में, y is equal to twelve divide by eighteen, six two जा ट्वेल्व, सिक्स थ्री जा एटीन, तो y की वैल्यू आ गई टू बाई थ्री, ठीक है। इस तरह से आपको करना है। नेक्स्ट करते हैं, नाइन्थ में है three into five z minus seven, इसी तरह से यहाँ पे भी ब्रैकेट है और मल्टीप्लाई है और यहाँ पे भी सेम है, ठीक है। तो पहले हम ब्रैकेट्स को सॉल्व कर देते हैं। Three into five fifteen z minus three seven जो ट्वेंटी वन, फिर माइनस आ गया ना देखो यहाँ पे, तो साइन चेंज, माइनस नाइन टू जो एटीन जेड और यहाँ माइनस है तो minus minus plus two eleven जो ट्वेंटी टू, ये तो हो गया left hand side. Right hand side में मल्टीप्लाई करते हैं फोर की, फोर एट जा thirty two z minus fifty two minus seventeen, ये अलग था, ठीक है। अब यहाँ पे अगर कुछ सॉल्व होता है तो कर देते हैं, fifteen z minus eighteen z तो कितना आ जाएगा माइनस थ्री जेड, क्योंकि ज्यादा माइनस वाले हैं इसलिए माइनस में। फिर है minus twenty one plus twenty two, तो ट्वेंटी टू में से ट्वेंटी वन माइनस करेंगे प्लस वन बच जाएगा, इज इक्वल टू यहाँ पे थर्टी टू जेड है, इस तरफ और कोई जेड वाली स्टेटमेंट नहीं है, तो थर्टी टू जेड माइनस का और ये भी माइनस का, तो दोनों को एक, एक साथ कर दो इकट्ठा, सेवन टू नाइन और सिक्सटी नाइन, ठीक है। अब आप देखें थ्री जेड माइनस का है, ये थर्टी टू प्लस का है, इसको इधर ले आते हैं, माइनस थ्री जेड प्लस का थर्टी टू है, इस तरफ आएगा तो माइनस थर्टी टू जेड, ठीक है। अब राइट हैंड साइड में क्या बच गया, सिर्फ बचेगा माइनस सिक्सटी नाइन। अब ऐसा नंबर कौन सा है जो अब तक हमने नहीं लिखा ऊपर से, वो है प्लस वन, जो कि लेफ्ट हैंड साइड में था, इसको राइट हैंड साइड में शिफ्ट करते हैं माइनस वन। अब दोनों माइनस के हैं तो माइनस के कंबाइन कर दिया जाएगा इनको, कितना हो जाएगा thirty five z is equal to minus seventy, ठीक है। अब दोनों तरफ अगर माइनस हो तो माइनस से माइनस आपने कैंसिल कर देना है। 35 मल्टीप्लाई में है, दूसरी तरफ शिफ्ट करेंगे तो डिवाइड में 70 डिवाइड बाय 35 कैंसिल करेंगे तो 2, तो z की वैल्यू आ गई हमारी 2, ठीक है। इस तरह से आपको इसको सॉल्व करना है। फिर लास्ट क्वेश्चन है हमारा टेंथ, इसमें अगर हम थोड़ा ध्यान दें तो ये कैसे होगा, 0.25 है, यहाँ पे है 0.05। अब आपको क्या करना है, इनको या तो आप एक तरफ शिफ्ट कर दीजिए, जैसे 0.025 है, पहले इसका पॉइंट हटाते हैं तो ये आ जाएगा 25 बाई हंड्रेड, ब्रैकेट में क्या है 4f minus three is equal to, इसको हम लिख सकते हैं 5 बाई हंड्रेड is equal, और ब्रैकेट में क्या है टेन एफ माइनस नाइन, ठीक है। अब जो बाहर है स्टेटमेंट, ठीक है, इनको हम क्या कर सकते हैं, क्योंकि इस ब्रैकेट के साथ ये मल्टीप्लाई में है, ये इस ब्रैकेट के साथ मल्टीप्लाई में है, तो इसको हम इस तरफ शिफ्ट कर सकते हैं ताकि ये कैंसिल आउट हो सके और सिंपल इक्वेशन बन सके। तो आप क्या करेंगे 25 बाई हंड्रेड, ठीक है, ये तो पहले से इधर है, ये साथ में है मल्टीप्लाई में फोर एफ माइनस थ्री। अब आप क्या करें, इस तरफ ऊपर है फाइव मल्टीप्लाई में, नीचे हंड्रेड डिवाइड, तो डिवाइड वाले हंड्रेड को लेके आएंगे ऊपर मल्टीप्लाई में और फाइव आ जाएगा नीचे, is equal to यहां पे क्या बच गया टेन एफ माइनस नाइन। दोबारा समझते हैं इस स्टेप को, क्या किया हमने, बाकी सारा कुछ सेम है, सिर्फ ये जो फाइव बाई हंड्रेड था इसको हमने लेफ्ट राइट से लेफ्ट में लेके आए हैं हम, तो राइट से जब लेफ्ट में आएगा तो जो नीचे था वो तो आ जाएगा ऊपर और जो ऊपर होगा वो आ जाएगा नीचे। अब जो कैंसिल होता करो, हंड्रेड ऊपर है हंड्रेड नीचे, कैंसिल, फाइव की टेबल फाइव वन जा फाइव, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव। अब क्या बचे यहां पे five into four F minus three is equal to ten F minus nine. अब सिंपल इक्वेशन है, इसकी मल्टीप्लाई करते हैं अंदर, फाइव फोर जा ट्वेंटी एफ, फाइव की माइनस थ्री से करेंगे fifteen is equal to ten F minus nine. अब ट्वेंटी एफ है, इस तरफ राइट हैंड साइड में है टेन एफ जो कि प्लस का है, इसके आगे कुछ नहीं है तो प्लस, इसको इधर लेके आएंगे minus ten F is equal to minus nine बच गया यहां पे, क्योंकि टेन एफ तो चला गया। तो माइनस नाइन बचने के बाद फिफ्टीन ऐसा नंबर है जो अभी तक हमने नहीं लिखा है, जो कि माइनस में है, इसको हम राइट हैंड साइड में लेके जाएंगे प्लस में फिफ्टीन, तो माइनस करेंगे कितना आएगा ten F is equal to fifteen plus का नाइन माइनस का कितना आ जाएगा सिक्स, ठीक है, F is equal to six by ten, two की टेबल में टू थ्री जा सिक्स, टू फाइव जा टेन, तो आंसर आ गया थ्री बाई फाइव। तो इस वीडियो में आपने कंप्लीट किया है exercise 2.5 को। ऐसे ही और नए नए वीडियोस आपके लिए आते रहेंगे, उसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। धन्यवाद।